इंटेनी इसमें सरी से छोटी होती हैं और यह मॉनलीफार मॉनलीफी मिनस होता है मुप्राकार प्रकार की होती है और यह नव से 20 खंड की होती है अनुपस्थित होते हैं और ओसली जो है यह उपनेत्त होते हैं और यह समाल तथा जिलिदार होते हैं इसलिये इसको आई 013 ते रा कईते हैं, अथ धा दोनों जोरी पंग समान होते हैं, जननांग जो है यह यह या तो यह अनुपस्चित होते हैं अथवा दोनों मेल और फिमेल में यह आवसेश की रूब में पाए जाते हैं अब इसकी जो फेमली है एक फेमली है इसमें मुक्रूप से टर्मी टिदेई जिस पे तर्माइट आता है ठीक है जिसके कर्माइट इसमें आता है तो इसके तीन-चार करेक्टर है अब आएए आधर हेमी टेरा यह दो ग्रीक भासा के सब्दों से मिलकर बना है जो है हेमी प्लस पेटरान हेमी मीनस होता है हाफ आधा तीक है पिटरान मीनस होता है विंग अर्था आधे पंख मोते होते हैंUND आधे मेंबरेनियस अर्था झिलिदार होते है ठीक है अब हेमीब्टेरा में जो है कौन कौन से कीट आते हैं ठीक है इसमें कई कीट आते हैं जो है नमबर एक करेक्टर इसका है ये सूच में से मध्धमाकार के कोमल तवचावाले लंबे और अन्डा के कारकीट होते हैं अब हेमीब्टेरा आदर में पियर्सिंग एंड सकिंग टाइब के माउथ पार्ष होते हैं ठीक है एंटनी 2 से 10 या कभी कभी 25 खंडी होती हैं compound आई इनकी बरी होती है उसली उपस्थित या उपनेत उपस्थित या ऑनपस्थित टांसर सीनका एक से 3 खंडी होता है सरसाई इनमें अनुपस्थित होती है उसी तरह जो पिछला मैंने बताया उसी तरह आपको करेक्टर लिखना है लेकिन ये पता होने चाहिए कि कौन से कीट किस आदर में आते हैं तभी आप करेक्टर लिख पाएंगे इस आदर को जो है दो सब आदर से में डिवाइट किया गया आदर हूमोग तेरा और हिटरोग तेरा हमीग तेरा के दो सबादर है सबार होमोग तेरा और सबार हिटरोग तेरा होमोग तेरा ये दो सब दो से मिल कर बना होमो पलस पैटरॉन होमो means होता है similar पैटर्उन means बिंग अथा दोनों जोरी पंक समान होते हैं थीक है दोनों पहला करक्तर है दोनों जोरी पंक मुटाई रंग एवं बनावत में एक जैसे होते हैं इसलिए इसको हो मोब तेरा सब आधर करते हैं थीक है तरसाई एक सी तीन खंडी होती है मेता मार्खों से सिंपिल अथवा इनकंप्लीट ठीक है साधारर या अपूर्णी रूपांतर होता है एंटेनी इसमें फिली फार्म धागाकार पाई जाती है जो है लेक्स के अंत में यानि टांगों के अंत में क्ला होते हैं दो क्ला होते हैं अब उनके नीचे जो है ये क्ला के नीचे पल विलाई गद्धिया लगी होती है मैंने आपको पांच साफ लेग में पढ़ाय था कॉक्सा कॉक्सा क्रोकाइंटर फीमर टिविया टार्सस और प्री टार्सस प्री टार्सस में दो क्ला लगए होते हैं ठीक है क्ला के जो यहां पर जिली एक गद़्ी लगी होती है उसको हम क्या कहते हैं एरुलियम जो नीचे लगी होती है उसको पल विलाई कहते हैं तो क्ला के नीचे पल विलाई लगी होती है कि इसके अंतरगत जो है आदर सब आदर हो मुप टेरा के अंतरगत कई कई फेमिलिया है यह यह एपी डिडेई एली एली यूरो डिडेई कॉक्सी डेई और जैसी डेई और फ्लूगोराइडीडी अल 250 सल्डूगोराइडीडडी यह मोस्ट इंपॉर्टों जो है फेमिली है ग्रमसड रदर आठो टेरा आठो टेरा दो ग्रीक भासा के सद्यों से मिलकर बना है आर्थयोज और प्यपर्टांच प्रेट्रांच उत्व ग्फटर 157 प्रेट में उत्व भिंग संथान खरेए पंको यह प्रत्य। आदर के करेक्टर कैसे लिखने है। रहे हैं वह मैं आपको में में पॉइट बता रहा हूँ जैसे कीट का आठार ठीक है पहले तो आपको ये पता होना जाए कि आठोब 13 आधर में कौन से कीट आते हैं उसी के अंसार आप लच्छन लिखेंगे ठीक है जैसे आठोब 13 आधर में जो है ग्रास आपर आता है और ये करते हैं एक इंसेक्ट तेह नो टेल पा आता है आपका वह आता है क्या कहते हैं जींगूर आता है ठीक लेकिन इंगरी कल्चर पॉइंट आप युश्ण से आपका ग्रास आपर एक डीड़ेव एक हमली में आता है आप आता है पोरा के प्षु आधर लिखने के ये हैं कि कीट कीट का कार कैसे हो सूछ में आति सूछ मद्यम या बरे ठीक यह सब के लिए हैं बता रहा हूँ है किट के मुखान कीमकुखान किस प्रकार के हैं उसकी इंटनी किस प्रकार की है ठीक है जिसे फिली फार्म है या सिटेसियस है या मॉलली फार्म है ठीक है फिर हेड में यह कंपाउंड आई जो है संयुक्तनेट या ओसली है की नहीं है उपनेट जिनको कहते हैं ही तर्म है उसके बाथ आपको उच्च के बारे में लिखना होगा कि फ्रेक्स किदने भागों है दीवाइथ है फंक्क लगे होते हैं ठीक है फिर रूपांतर कायसे होता है इन कंप्लीट होता है कि कंप्लीट में तमार कौशित होती है तीक है उसमें लेक्स में आ जाई है लेक्स में जो है आपके विशेश कर जो है आपको जीसा सरसाई के तार्सस के बारे में प्री तार्सस जो है इसके बारे में लिखना होगा फिर इसके बार उधरी उपांगे के बारे में एबडामिनल जो है उपांग जो होते हैं इनके बा आठोटेरा अभी बताया मैंने यह दो ग्रीक भासा के सब्दों से मिलकर बना है आठोज प्लस प्यट्राइब ठीक है आठोज मीनस होता है स्ट्रेट मीनस होता है खरे ठीक है प्यट्राइब अब जैसे करेक्टर लिखना है तो इसका पहला करेक्टर है कि मध्यम से बरे आकार वाले कीट होते हैं नमबर एक दूसरा मुखांग बीटिंग है ज्वेंग टाइब के मुखांग कातने और चवाने वाले मुखांग पाए जाते हैं स्रंगिकाएं जो है फिली फार्म या सिटेसियस सिटेसियस मीन्स होता सूका का या सूइके आकार की फिली फार्म मीन्स या धागा का ठीक है इसमें पंक पाए जाते हैं सीधे होते हैं इनमें अगली जोरी जो पंक होते हैं सक्रे होते हैं अब मोटे होते हैं इसलिए इस प्रकार के पंखों को टैग मिना कहते हैं ठीक है टैग मिना ये दो नमबर में आ सकता है ठीक है अगली जोरी पंख सकरे और मोटे होते हैं इसलिए इस प्रकार के पंखों को टैग मिना कहते हैं ठीक है अब कंपाव एक जोरी संफनेत होते हैं दो या तीन उपनेत होते हैं तीक है इसके बाद आये अब उदर में उदर में टाइपे नम कर्ण पता है इसको कहते हैं या सेंस आर्गन्स होता है ज्यानेंद्रियां होती है जिसके द्वारा कीट को मतलब आभास होता है ठीक है यह उदर के प्रथमखन पर इस्थित होता है किनी केटों में ये टीविया में इस्थित होता है टीविया क्या है पार्स आफ लेक्स तीक है तांगों का ये भाग है ठीक है मैंने बताया था कोक्साः क्रोकाइंटर फिमर टीविया टार्सस और प्री टार्सस ठीक है तुदु के टाइपेज जो है उदर के प्रथम खंड पर इस्थित होता है या Tibia के अग्रिसीरों पर इस्ठित होता है दो ही जगे ये टायपिनम इस्ठित होता है या तो उदर के प्रत्वम खंड पर या Tibia पर Tibia क्या है पार्चाफ ले गए शरीर लंबा होता है सरसाई पूर बिक्सीट होती है ये एक जोरी होती है और उदर के यह NL जहां पर गूदा होता है वहाँ पर यह Ns जिसको कहते हैं वहीं पर यह एक जोरी स्थित होती है यह हुए आपके आठोग 13 अडर के करेक्टर अब इसमें कौन कौन सी फिमली आएगती हैं अब इसमें पूसकता है कि आठोग 13 अडर के दो करेक्टर लिखे दो नमबर पर आए गई है अब इसमें जो है फेमिली जो है एक्री डिडेई एक्री डिडेई इसमें जो है ये हीरो ग्लाइपस बैंगियन ग्राशापर का साइंटिफिक नेम है और इसमें एक पैड़ी ग्राशापर है एक खरी ब्राशापर है खरी ब्राशापर का साइंटिफिक नेम है हीरो ग्लाइपस निग्रो रिफिलेटस और एक लोकस्टाती इसमें सिस्टो सिरा ग्री गेरिया ठीक है अब ग्राशापर के एक ली डिडेई में मुख्रूप से ग्राशापर है अब इसके लक्षा जो है पहले आप आए एंटनी सरी की लंबाई से छोटी होती है अब जो क्योंकि ग्राशापर कूजता है इसलिए इसकी जो है दूसरा करेक्टर की पिछली कांग जो होती है जो मेता थोरेक्स में स्थित होती है यह लंबी होती है और इनकी फीमर पार्शाफ लेग है ठीक है फीमर जो है यह मांसल अकूदने के लिए उप्युक्त होती है मजबूत होती है और फीमर पर जो है मैंने आपको बताया था एक फूंटियों की मजबूत फाइल लगी होती है मजबूत होने के कार यह कीर जो है जंपिंग करते हैं ठीक है कार्शस दो या तीन खंडी पार्शाफ लेक्स यह टीविया के बाद आता है दो से तीन खंडी होता है ठीक है टाइप एनम भी आप लिख सकते हैं उदर के पर्थम खंड के दोलोता पिस्थित होता है इस तरह से यह जो है एक्रीटी डेई के करेक्टर है दूसरा फेमली है ग्राइले डेई यह हाउस क्रिकट जीमुर घर में रहते हैं वो आता है इसके अंतर अगर एक फेमली है ग्राइलो तेल पीडेई यह ग्राइलो तेल पा इंसेक्ट आता है इसमें ठीक है इसकी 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 यह विशेश्था होती है इसमें भी जो है जो इसकी जो अगली जोरी तांगे होती है अगली जोरी मतलब जो प्रोलेक्स प्रोथोरेक्स में इस्थित होती लगी होती है मजबूत और मित्ती खोदने के खुर्पे की याद आकरत में इनका टिविय परिवार्ट कित रहता है जो खूदने के काम आता है इनका तार्शस दो से तीन खंडिये जो है होता है कि इसकीट के जो है जो पंक जो होते हैं सक्रे और मोते होते हैं इसलिए इसको टाइब मिनाद काईते हैं इसमें कर पता है काईटेनम जो है यह तीविया पर इस्ठित होता है इस तरह यह जो है जो है इसमें मोस्ट इंपोरिटेंस है आपकी जो फिमली है अर्थोप्टेरा की एकडी डीली ही है जिसके अंतर कताप का गरासा पराता है अब दूसरा आधर है आईसो तेरा ठीक है आईसो तेरा ये गरीक भासा का सब्द है ठीक है ये भी दो सब्दों से मिलकर बना है आइसो प्लस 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 समान होते हैं अब आपको करेक्टर लिखने के लिए अब आईसोब 13 आदर में कौन से आते हैं मुखरूब से दीमक आता है अब दीमक के करेक्टर एक तरह से आपको लिखने ही है दीमक के ये सूच्म कीठ होते हैं सूच में से मध्यमाकार के होते हैं अब कोमल पुचावाले कीट होते हैं पहला करेक्टर ये है दूसरा है इनमें पॉली मार्फिज्म बहुरूपता होती है बहुरूपता का यहां मतलब है इनके जो परिवार में होते हैं परिवार जो होता है इनके परिवार में कई सदस होते हैं जिसको हम जॉइंट फेमिली कहते हैं तीक है जैसे राजा, रानी, नर, वर्कर, सिपाही और पंखधारी, नर और मागा इसलिए इसको पॉली मार्फि जो बहुं रूपता कहते हैं तीसरा पॉइंट है ये समाजिक कीठ होते हैं और ये का कलोनी बनाकर रहते हैं कलोनी म dit समुम बनाकर ये रहते हैं तैंज अगला चौतर पर रुपांत्र जो है फिर्ट मेसलिए इन कमप्वीट मेइतामार्फि होते हैं तीए इस कम्प्लीट नहीं होते हैं या इसको है कि इसमें क्याज़ारानी नर, वर्कर, सिपाही, पंखदार नर्मादा का इसमें जो है एग निम्फ और एडल्ट यही यह इतना होता है ठीक है निम्फ के बाद यह एडल्ट में सब परिवार्टित होते हैं ठीक है तो कम्प्लीट इनकम्प्लीट मेता मार्फोस होती है और बीटिंग एंड च्वेंग ताइब माथ माउच पार्स होती है